नमस्ते दोस्तों, मैं शंकर ठाकुर आप सभी किसान मित्रों का एक बार फिर स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel के के फार्मिंग में। किसान मित्रों, हमें सोयाबीन की फसल में दूसरा स्प्रे कौन सा करना चाहिए, तो आज मैं आपको दो तीन बेस्ट कीटनाशक के बारे में इस वीडियो में बताने वाला हूं। अगर जो आपके खेत में इल्ली का ज़्यादा प्रकोप है तो आपको कौन सा कीटनाशक लेकर स्प्रे करना है, और अगर जो इल्ली कम मात्रा में है तो आप हल्का टेक्निकल भी लेकर स्प्रे कर सकते हैं। तो उसी के साथ में आपको इसमें बेस्ट फंगिसाइड के बारे में बताऊंगा। और अभी कुछ किसान भाइयों के कमेंट मुझे मिले थे कि हमारी सोयाबीन की हाइट ज़रूरत से ज़्यादा हो रही है, तो उसमें हमें कौन सा पीजीआर का स्प्रे करना है। और कुछ किसान भाइयों के कमेंट थे कि हमने खरपतवार नाशक का स्प्रे किया, उसके बाद हमारी सोयाबीन की हाइट नहीं बढ़ रही है, तो उसके लिए आपको कौन सा टॉनिक का स्प्रे करना है। तो इसमें विस्तार से आपको संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। तो किसान मित्रों, वीडियो आखिरी तक अवश्य देखिएगा। आज का वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। अगर जो आपने इस वीडियो को देख लिया तो आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे कि हमें दूसरा बेस्ट स्प्रे कौन सा करना है ताकि बेस्ट रिजल्ट हम आ, हमारी सोयाबीन की फसल से ले सके। तो किसान मित्रों, अगर जो जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को भी लाइक अवश्य कर दीजिएगा, और अगर जो अभी तक भी आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए, ताकि खेती बाड़ी की महत्वपूर्ण जानकारी जैसे ही मैं चैनल पर अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। किसान भाइयों, हमारी सोयाबीन की फसल अभी 40 से 45 दिनों की अवधि की हो चुकी है, और अभी बहुत सारे किसान भाइयों के कमेंट आ रहे हैं कि हमारी सोयाबीन में हमने 8 दिन पहले या 10 दिन पहले कीटनाशक का स्प्रे किया, उसके बाद भी इल्ली का प्रकोप बहुत ज़्यादा मात्रा में हो रहा है, तो उसको कैसे कंट्रोल किया जाए। कुछ किसान भाइयों के कमेंट थे कि हमने korajan का स्प्रे किया, उसके बाद भी हमें रिजल्ट नहीं मिल रहा है, या हेवी से हेवी कीटनाशक का स्प्रे किया उसके बाद भी हमें रिजल्ट नहीं मिल रहा है, हमारे खेत में इल्ली का प्रकोप बहुत ज़्यादा हो रहा है। तो किसान भाइयों, क्यों रिजल्ट नहीं मिल रहा है उसकी दो वजह हो सकती हैं। पहला तो ये कि आपने स्प्रे किया और उसके तुरंत बाद अगर जो बारिश हो गई हो उसके कारण भी हमें जो रिजल्ट मिलना चाहिए कहीं ना कहीं वह नहीं मिला होगा। और उसकी या फिर दूसरी वजह ये हो सकती है किसान भाइयों की अभी लगातार मध्य प्रदेश एमपी में सात आठ दिनों से लगातार बारिश हो रही है, उस वजह से भी कहीं ना कहीं हमें इल्ली का प्रकोप ज़्यादा देखने को मिल रहा है। किसान साथियों, एक बात का विशेष करके ध्यान रखें, जब भी आप कीटनाशक दवाई या अन्य दवाइयों का स्प्रे करते हैं तो मौसम साफ और खुला हो उसी समय में आपको स्प्रे करना चाहिए। और अगर जो बारिश हो रही हो हल्की फुल्की, उस समय अगर जो आप स्प्रे करते हैं तो आपको किसी भी हेवी कीटनाशक के भी रिजल्ट देखने को नहीं मिलेंगे। अब बात करते हैं किसान भाइयों, अगर जो आपकी सोयाबीन की फसल में कम इल्ली का प्रकोप हो तो आप हिमामेक्टिन बेंजोइट पाँच प्रतिशत जो आती हैं, जो कि सिजेंटा का प्रोक्लेम के नाम से आता है, और यू आप इसको ले सकते हैं। इसकी मात्रा रखनी है पचास ग्राम प्रति बीघा और सौ ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से। और इसके साथ में आप जो बायर कंपनी का सोलोमन आता है आप उसको ऐड कर लीजिए, जिसके अंदर बूटा साइलोथिन आठ दशमलव उनपचास प्रतिशत होता है और एमिडाक्लोफिड होता है उनतीस दशमलव इक्यासी प्रतिशत। तो ये सभी प्रकार के इल्लियों को उड़ने वाले, चबाने वाले, रस चूसने वाले, यूँ समझ लो कि ए टू जेड कीट को कंट्रोल करता है। और यूँ समझ लो कि पंद्रह से बीस दिनों तक आपकी फसल में रिजल्ट देता है, किसी भी इल्ली का प्रकोप नहीं होने देता है। एक तो ये टेक्निकल है। इसके अलावा आप अगर जो थोड़ा सा और ऊपर में जाते हैं, यानी कि अगर जो आपके खेत में ज़्यादा रिंग कटर या इल्ली का प्रकोप है और आप चाहते हैं कि थोड़ा हेवी कीटनाशक का स्प्रे करें, तो आप जो सिजेंटा की एम्प्लिगो होती हैं आप उसको ले सकते हैं, जिसके अंदर हमको मिलता है क्लोरिंट्रानिलीपोल दस प्रतिशत जो कि korajan के अंदर आता है, और इसके साथ में लेमड़ा साइलोथिन पाँच प्रतिशत। ये दो दवाइयों का एक बेहतरीन कॉम्बिनेशन है और ये सभी प्रकार के ए टू जेड कीटों को कंट्रोल करता है, यानी कि सभी प्रकार की इल्ली या तंबाकू इल्ली, सेमिल ऊपर, अमेरिकन सुंडी, फल छेदक, तना छेदक, रिंग कटर सभी को कंट्रोल करता है। इसके साथ में चबाने वाले जितने भी कीट होते हैं इनको भी ये आसानी से कंट्रोल कर लेता है। और अच्छा रिजल्ट आप अगर जो आपको चाहिए इसके साथ में आप अल्फामेथिन या फिर क्विनालफास को ऐड कर सकते हैं अच्छे रिजल्ट के लिए। तो हमें एम्प्लिगो का डोज रखना है किसान भाइयों 80 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से, यानी कि 40 ग्राम प्रति बीघा। और अगर जो आप अल्फामेथिन या फिर क्विनालफास लेना चाहते हैं तो इसका डोज हमें रखना है 200 से 250 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से। इसके बाद दोस्तों तीसरे नंबर पर अगर जो आप चाहते हैं तो korajan को ले सकते हैं, जिसके अंदर हमें क्लोरिंट्रानिलीपोल अट्ठारह दशमलव पाँच प्रतिशत मिलता है, जो कि सबसे हेवी कीटनाशक की श्रेणी में आता है। तो किसान भाइयों इसकी अगर जो हम डोज की बात करें तो आप 50 से 60 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से इसका डोज रख सकते हैं, जिसका रिजल्ट हमें मिलता है किसान भाइयों 20 से 25 दिनों तक आपकी फसल में किसी भी कीट का प्रकोप नहीं होने देता है। और इसके साथ में हमें एक चीज़ और ऐड करना है, जो उड़ने वाले कीट होते हैं इनको हमें कंट्रोल करने के लिए आप प्रोफेनोसाइपर का जो कॉम्बिनेशन आता है, जो कि सिजेंटा का पॉलीट्रिन के नाम से आता है और अन्य दूसरी कंपनियां भी इस टेक्निकल को बनाती हैं, तो उसको ऐड करना है और इसकी मात्रा रखनी है 200 से 300 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से। तो किसान भाइयों मैं एक थोड़ा सा आपको यहाँ सजेस्ट करना चाहूँगा कि हम दूसरे स्प्रे में हम korajan का स्प्रे ना करें तो ही ठीक है, नहीं तो हम जो लास्ट हमारा जो स्प्रे होता है तीसरा स्प्रे है, क्योंकि इसमें हमें korajan का स्प्रे करते हैं तो इसका डोज हमें बढ़ाकर लेना पड़ेगा। तो इसकी बजाय आप एम्प्लिगो ले सकते हैं। एम्प्लीगो के अंदर भी korajan का टेक्निकल आता है तो एम्प्लीगो ले लीजिए और इसके साथ में आप अल्फामेथिन ले सकते हैं, क्विनाल्फास ले सकते हैं या फिर प्रोफेनोसाइपर को मिक्स करके आप अगर जो स्प्रे करेंगे तो भी आपको एक बेहतरीन और शानदार रिजल्ट मिलेंगे। 20 से 25 दिनों तक आपकी सोयाबीन की फसल में किसी भी चबाने वाले या फिर रस चूसने वाले कीटों का प्रकोप नहीं दिखाई देगा। तो ये थे किसान भाइयों तीन बेस्ट कॉम्बिनेशन कीटनाशक के। अब बात करते हैं किसान भाइयों, हम अगर जो आप लेना चाहते हैं तो इनके साथ में आप फंगिसाइड का स्प्रे करना चाहते हैं, अगर जो आपके खेत में किसी फंगस का अटैक हो रहा है तो आप फंगिसाइड में ले सकते हैं किसान भाइयों। टेबो सल्फर का जो कॉम्बिनेशन आता है आप उसको ले सकते हैं। बहुत सारी कंपनियां बनाती है। टेबुकोनाजोल प्लस सल्फर जो कॉम्बिनेशन आता है जो कि सोमोटोमो का हारू के नाम से आता है और अन्य दूसरी कंपनियां भी इस टेक्निकल को बनाती हैं। किसी भी अच्छी कंपनी का आप ले सकते हैं। या फिर इसके ऊपर थोड़ा सा लेना चाहते हैं तो सिजेंटा का जो अमेस्टोटॉप के नाम से आता है जो कि बेहतरीन फंगिसाइड की श्रेणी में आता है, आप उसको ले सकते हैं। या इसके अलावा सिजेंटा का कवच भी आता है उसको भी ले सकते हैं। या फिर अदामा कंपनी का जो कस्टूडियो के नाम से आता है, ये तीन चार बेस्ट फंगिसाइड है, इनमें से आप किसी का भी दूसरे स्प्रे में स्प्रे कर सकते हैं। अब इसके बाद किसान भाइयों, अगर जो आप किसी टॉनिक को अगर जो लेना चाहते हैं ताकि हमारी फसल में फूल झड़े ना, फूल अच्छी तरह से आए और जितने भी फूल आए वो फलियों में आसानी से कन्वर्ट हो जाए, तो इसके लिए किसान भाइयों आप जैसे टाटा का जो बहार के नाम से आता है आप उसको भी ले सकते हैं, बहुत ही बढ़िया रिजल्ट है उसके। उसके बाद कोरोमंडल का जो फेंटेक प्लस के नाम से जो टॉनिक आता है बहुत शानदार रिजल्ट है, आप उसको भी ले सकते हैं। या फिर इसो एग्रो ईसा एग्रो का सेप्टान टेन के नाम से जो टॉनिक आता है आप उसको भी ले सकते हैं। या इसके अलावा आप गोदरेज कंपनी का डबल गोदरेज के नाम से जो टॉनिक आता है आप उसको भी ले सकते हैं। ये चार पांच टॉनिक हैं जो बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देखते हैं हम इनको फ्लावरिंग स्टेज में अगर जो स्प्रे करते हैं तो। तो इनमें से आप किसी को भी ले सकते हैं और इनका डोज यूँ समझ लो किसान भाइयों के डेढ़ सौ से दो सौ एम एल अगर जो आप इनमें से कोई सा भी चूज़ करते हैं तो आपको दुकान वाला बता देगा। अब इसके बाद किसान भाइयों वीडियो लंबा ना हो इसके लिए मैं शॉर्टकट में आपको समझा रहा हूँ। अब हम बात करते हैं जिन किसान भाइयों ने खरपतवार नाशक दवा का स्प्रे किया है और उनकी सोयाबीन की हाइट छोटी रह गई है और हाइट नहीं बढ़ रही है, तो आप उसमें कृषि रसायन का जो पोषक सुपर के नाम से जो टॉनिक आता है, जिसके अंदर जिब्रेलिक एसिड के साथ में साइटोकाइनिन टॉनिक भी मिलता है, तो ये दो टॉनिक का बेहतरीन कॉम्बिनेशन है जो हमारी फसल को उत्तेजना देकर बढ़वार बढ़ाता है। तो आप उसका स्प्रे कर सकते हैं किसान साथियों। और उसकी मात्रा हमें रखनी है 200 सौ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से, यानी कि 100 ग्राम बीघे के हिसाब से आप स्प्रे करेंगे तो आपको बेहतरीन रिजल्ट मिलेंगे किसान साथियों। अब लास्ट में बात करते हैं किसान भाइयों, जिनकी सोयाबीन की फसल की बढ़वार ज़रूरत से ज़्यादा हो रही है और उन्हें लग रहा है कि हमारी फसल कहीं हाइट बढ़ने के कारण नीचे ना गिर जाए, तो आप उसकी में किसान भाइयों पीजीआर का स्प्रे कर सकते हैं, जिसमें हम बीएसएफ का जो लिहोसिन आता है आप उसका स्प्रे कर सकते हैं, या फिर गरडा कंपनी का जो चमत्कार के नाम से आता है वो भी ले सकते हैं, या फिर इसके अलावा किसान भाइयों आप सिजेंटा का जो कल्टार के नाम से आता है, ये दोनों तीनों में से आप किसी का भी स्प्रे कर सकते हैं। या फिर अगर जो हाइट ज़रूरत से ज़्यादा हो गई है और उसको तत्काल रोकना है किसान भाइयों, तो सोमोटोमो कंपनी का जो ताबोली के नाम से जो आता है पीजीआर, आप उसका भी स्प्रे करेंगे तो आपको इन तीन चारों में से किसी का भी स्प्रे करेंगे तो रिजल्ट मिलेंगे किसान भाइयों। तो ये थी संपूर्ण जानकारी मैंने जो कि आपको कीटनाशक के बारे में, फंगिसाइड के बारे में और टॉनिक के बारे में विस्तार से आपको समझाया है। आशा है कि वीडियो आपको अवश्य पसंद आया होगा। और किसान भाइयों, अगर जो इसके अलावा भी आपके कुछ डाउट है, कुछ प्रश्न है, तो आप कमेंट के माध्यम से मुझसे पूछ सकते हैं। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नए विषय के साथ में। जय जवान जय किसान।